Hello my dear passionate NEET aspirants, welcome back to Magnet Brains I I T J E E NEET. मैं हूं डॉक्टर रितिका भारद्वाज, आपकी बायोलॉजी मेंटर, और आज के सेशन में हम डील करने वाले हैं प्रैक्टिस क्वेश्चन के साथ for the chapter plant kingdom. ये चैप्टर हमने कंप्लीट कर लिया है, इससे रिलेटेड सारी इंपॉर्टेंट चीजें हमने पढ़ ली हैं और एक पहले से ही प्रैक्टिस क्वेश्चन का पार्ट हम सॉल्व कर चुके हैं, जहां पर पूरे चैप्टर में से हमने कई सारे क्वेश्चंस को किया सॉल्व, और अब बारी है फिर कुछ और सेट ऑफ क्वेश्चंस की। आज का ये सेशन मैं स्टार्ट करूं इससे पहले एक इंपॉर्टेंट बात आपके लिए ये है कि magnet brains I I T J E E NEET के चैनल पर ये जो आपका नीट का कोर्स है completely free of cost available है। कुछ चैप्टर्स पढ़ने के बाद, कुछ चैप्टर्स के वीडियोस देखने के बाद, एक दो चैप्टर के वीडियोस कंप्लीट करने के बाद भी आपको कोई पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है। आप हमारे साथ अपनी preparation hundred percent free of cost कर सकते हैं, कोई पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है आपको। उसके बाद भी with the quality content, best teachers के साथ साथ आप यहाँ पर अपनी पूरी नीट की प्रिपरेशन कर सकते हैं, या फिर आपके जो बाकी फ्रेंड्स हैं वो आई I T J E E की अगर करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। आइए इसी बात के साथ हम सेशन स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले देखते हैं हमारा नीट का कोर्स मॉड्यूल क्या है। नीट के कोर्स मॉड्यूल में हम सबसे पहले डील करते हैं सबसे पहले हम डील करते हैं टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन। हर टॉपिक के लिए एक्सप्लेनेशन मतलब क्या है कि जितना भी आपका चैप्टर है उस चैप्टर में देखो कई सारे टॉपिक्स होते हैं, हम एक एक टॉपिक को ब्रीफली डिस्कस करते हैं, followed by daily practice problem का पी डी एफ। ये जो पी डी एफ है ये आपको कहाँ मिलता है, सेशन के डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे तो वहां पर आपको लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करके पी डी एफ आपको करना है download. Followed by daily practice problem का सोल्यूशन। वो जो पी डी एफ आप डाउनलोड करोगे उससे क्वेश्चन को क्वेश्चन पेपर आपको मिल जाएगा, फिर आप उसे सॉल्व करोगे। अब उसके लिए आपको एक्सप्लेनेशन सेशन भी मिलता है, यानी कि आपकी जो डी पी पी होती है जिसे आप सॉल्व करते हैं उसके लिए आपको एक्सप्लेनेशन सेशन अलग से मिलता है। Followed by chapter wise multiple choice question. Her chapter के लिए ढेर सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हम सॉल्व करते हैं। And then we go with the list of name of scientist, year and their contribution with the dates. मतलब जो भी चैप्टर हम पढ़ते हैं उन उस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी साइंटिस्ट होते हैं उसकी मैं लिस्ट आपको अलग से एक सेशन में देती हूँ, और उस लिस्ट से आप याद करते हो कि कौन से साइंटिस्ट थे, उनका क्या डिस्क्रिप्शन था, क्या थ्योरी थी और किस ईयर में दी थी। Followed by previous year questions के वीडियोस। प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चंस आ चुके हैं नीट के, उसके जो क्वेश्चंस हैं हमें सॉल्व करने हैं। देखो पहले जो नीट में क्वेश्चन पूछे गए वो हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वही टॉपिक या उस टाइप का कोई क्वेश्चन अगर आ जाए तो हमें वो पता रहेगा, ठीक है। Then we go with the doubt solving session, जहां मुझे आप अपने डाउट्स भेजते हो, अपने नोट्स भेजते हो और फिर हम मिल करके उस पर बहुत सारी बातें करते हैं अपने डाउट सॉल्विंग सेशन में। Weekly test paper chapter wise, And then we go with the guidance session. Guidance session में क्या होता है? गाइडेंस सेशन में होता है बहुत सारा इंपॉर्टेंट स्टफ। वो इंपॉर्टेंट स्टफ क्या है? नीट के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन, नीट क्या है, कितने मार्क्स का होगा, कैसे होगा, कौन करवाता है, क्या पैटर्न रहता है, सारी चीज़ें। एंड then आपके नीट से जब आप क्वालिफाई करते हो तो कौन कौन से कॉलेजेस होते हैं नीट के लिए, ये सारी बातें। एंथुसियास्टिक कैसे रहेंगे पूरा साल प्रिपरेशन करते वक्त, ये वाली बातें, यानी कि सब कुछ आपको मिल जाता है गाइडेंस सेशन में। Then we have chapter wise one short revision and the online test series, जो कि दोनों बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसके अलावा हमारे पास और क्या है? हमारे पास एनसीईआरटी सेशन है, जहां पे हम एनसीईआरटी को लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं और फिर उसकी अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करते हैं। So this entire thing is our NEET course module, जिसके हिसाब से हम अपनी नीट की प्रिपरेशन करते हैं। अब आइए सेशन को करते हैं स्टार्ट और देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। First question is archegonium of Funaria secretes mucilage rich in. Archegonium जो होता है फ्यूनेरिया का, अगर हम फ्यूनेरिया की बात करें तो फ्यूनेरिया के आर्किगोनियम में, फ्यूनेरिया के आर्किगोनियम में यानी कि फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट में ऐसा कौन सा सब्सटेंस सेक्रीट होता है म्यूसिलेज के साथ, मतलब कि म्यूसिलेज जब सेक्रीट होता है तो उसमें कौन सा सब्सटेंस सबसे ज्यादा प्रेजेंट होता है। अब ये जो आर्किगोनियम है ये म्यूसिलेज सेक्रीट कर ही क्यों रहा है, है ना, क्या जरूरत है, पहले तो ये बात करो। तो म्यूसिलेज सेक्रीट होता है आर्किगोनियम से to attract the other structure, attract the male reproductive cell, ठीक है। तो आर्किगोनियम क्या करता है, सिर्फ उसको अट्रैक्ट करने के लिए, तो ये सेक्रीशन करता है म्यूसिलेज का, म्यूसिलेज का। और म्यूसिलेज में क्या भरा होता है, म्यूसिलेज में प्रेजेंट होता है बहुत सारे अमाउंट में शुगर्स, ठीक है। तो कौन सी शुगर सेक्रीट होती है, सुक्रोज प्रेजेंट होता है म्यूसिलेज में। क्या प्रेजेंट होता है, सुक्रोज प्रेजेंट होता है म्यूसिलेज में, ठीक है। इस क्वेश्चन को इस क्वेश्चन को बहुत ध्यान से करना, ध्यान से इसीलिए करना है, बहुत इजी क्वेश्चन। एक छोटी सी चीज के बारे में पूछा है, म्यूसिलेज में सबसे ज्यादा क्या प्रेजेंट है, एक शुगर का फॉर्म प्रेजेंट होता है। अगली बार हो सकता है ये पूछ ले कि कौन सा form of sugar is present in the mucilage secreted by the archegonium of Funaria, ऐसा क्वेश्चन भी पूछ सकता है। तो वो जो शुगर है वो कौन है, it is the sucrose. Options देखिए, ऑप्शन में है सुक्रोज जो सही है, ग्लूकोज नहीं होगा, मेलेइक एसिड नहीं होगा, सिट्रिक एसिड नहीं होगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या होना चाहिए, ग्लूकोज हो सकता है, लेकिन हमें मिलता क्या है, सुक्रोज मिलता है। What we find is sucrose. Alright, so option A is the correct answer for this question. Note it down. Done? Okay. Next question देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है पॉलीट्राइकम हैज, पॉलीट्राइकम के पास क्या क्या चीजें प्रेजेंट होती हैं। पहला ऑप्शन कहता है हार्ट शेप्ड प्रोथैलस। आपको याद है हमने एक ऐसा हमने एक ऐसा प्रोथैलस पढ़ा था इसमें यहाँ रूट्स होती थी और ये हमारा ये प्रोथैलस था, ठीक है। ये कैसे शेप का है? ये है हार्ट शेप का, हार्ट शेप का। लेकिन ये जो प्रोथैलस है ये ऐसे ऐसे शेप का नहीं बनता, कहां पर? पॉलीट्राइकम में। तो ये वाला ऑप्शन हो गया हमारा गलत। नेक्स्ट ऑप्शन है foot seta and capsule. Foot seta and capsule कैसा स्ट्रक्चर होता था? फुट सीटा एंड कैप्सूल, इस तरीके की कैप्सूल होती थी और इसके नीचे यहाँ पर कुछ लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता था। सही है, हमने ऐसा पढ़ा था। तो हम क्या बोलते हैं, ये क्या है? कैप्सूल। ये क्या है? फुट। ये क्या है? सॉरी सॉरी ये सीटा है और ये क्या है? फुट। ठीक है, ये स्ट्रक्चर कहाँ पाया जाता है? ये मिलता है पॉलीट्राइकम में। पॉलीट्राइकम का स्ट्रक्चर है, पॉलीट्राइकम में देखने को मिलता है। अब ये फुट सीटा और कैप्सूल वाला जो है ऑप्शन, या फिर मैं हार्ट शेप्ड प्रोथैलस की अगर बात करूं तो ये आपको बहुत अच्छे से मालूम है कि हार्ट शेप प्रोथैलस क्या होता है, ये आपको बहुत अच्छे से मालूम है कि फुट सीटा और कैप्सूल क्या होता है। नेक्स्ट है वैस्कुलर बंडल। वैस्कुलर बंडल यानी क्या हुआ? वैस्कुलर बंडल यानी हुआ xylem and phloem, xylem and phloem. और माइटोस्पोर्स जो है again a kind of spore, तो ना ये होगा ना वैस्कुलर होगा, सही आंसर होगा फुट सीटा और कैप्सूल। मैं ये क्वेश्चन मेरे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है आपको कराना, उस चीज को समझो। अभी आपसे क्या पूछा है, देखो ध्यान से इस चीज को समझना। क्वेश्चन में अभी क्या पूछा है, फुट सीटा और कैप्सूल का क्वेश्चन है जो कि हमें बहुत अच्छे से आता है। हमें हार्ट शेप्ड पता है प्रोथैलस कहाँ बन रहा है, हमें मालूम है कि फुट सीटा और कैप्सूल क्या होता है, कौन से स्ट्रक्चर में होता है, लेकिन हम कहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं, पॉलीट्राइकम तो हमने नहीं पढ़ा, एग्जाम्पल हमने ध्यान नहीं दिया, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इसीलिए मैं आपसे कहती हूँ आप जो भी डायग्राम बना रहे हो, जो भी चीज़ पढ़ रहे हो, वहां पर उसका एग्जाम्पल पांच सात एग्जाम्पल जितने मिल सकते हैं उतने लिख लो। क्यों? क्योंकि कोई से भी एग्जाम्पल से उठा करके क्वेश्चन पूछा जा सकता है। For now note it down. So the right answer is option B, foot seta and capsule. Note it down, done, okay. Next question is sporophyte of Funaria always begins development within the. Sporophyte जो होता है फ्यूनेरिया का, वो कहां पर अपना डेवलपमेंट स्टार्ट करता है? ठीक है, तो अगर हम फ्यूनेरिया के स्पोरोफाइट की बात करें, तो ये जो है ये डेवलप होना स्टार्ट होता है कहां पर? Female reproductive part, female reproductive part में। और कौन है फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट? कौन है? आर्कीगोनियम। कौन है? आर्कीगोनियम। अब एक चीज ध्यान रखना कि जब भी ऐसा कुछ क्वेश्चन पूछा जाएगा तो रिटेन स्ट्रक्चर हमेशा कहाँ पर होता है, शुरुआत हमेशा कहाँ पर होती है? फीमेल स्ट्रक्चर में, फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर में। तो ये जो स्पोरोफाइट होता है फिनेरिया का, ये हमें कहाँ देखने को मिलता है? आर्कीगोनियम में डेवलप होता हुआ मिलता है। तो ऑप्शंस देखो क्या क्या है। ऑप्शन है एंथ्रीडियम। एंथ्रीडियम कौन सा पार्ट होता है? मेल वाला पार्ट होता है, है ना, इसीलिए ये ऑप्शन गलत। फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट आर्कीगोनियम सही है, कैप्सूल में नहीं होगा और प्रोटोनेमा में नहीं होगा। Right option is what? Right option is B, archegonium. B archegonium. Note it down. Done. Okay, next question देखिए। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है अ लिवरवर्ट is, liverwort का क्वेश्चन है, लिवरवर्ट क्या है? पहला ऑप्शन देखो, a parasite causing infection of liver है क्या? Parasite causing infection of liver, liverwort नहीं हो सकता, ये तो बहुत ही फुलिश ऑप्शन ऑप्शन हो गया, राइट। नेक्स्ट देखो, a kind of virus infecting the liver, कोई वायरस है क्या? नहीं है, ये भी गलत हो गया। इसमें कोई भी दोहराए नहीं है कि आप इस, इस इन दोनों ऑप्शन पे तो कभी टिक लगा ही नहीं सकते थे अगर ये एग्जाम में आता। A flowering plant for treating liver disorders, flowering plant भी नहीं है और लिवर डिसऑर्डर भी इससे ठीक नहीं होगा। Next, a plant without differentiation into root, stem and leaves, now this is the correct option. जो लिवरवर्ट होता है, लिवरवर्ट जो होता है उसमें आपको कोई भी डिफरेंशिएशन नहीं दिखता, it is undifferentiated, undifferentiated, ठीक है। क्या प्रेजेंट मिलेगा इसके पास? रूट, स्टेम एंड लीव्स, ठीक है। तो लास्ट ऑप्शन जो है वो सही है। पहला ऑप्शन भी गलत क्योंकि ये कुछ भी इसका काम किससे नहीं है, कॉजिंग इन्फेक्शन ऑफ लिवर, गलत हो गया। दूसरा काइंड ऑफ वायरस, वायरस नहीं है। तीसरा फ्लावरिंग प्लांट नहीं है, लिवर डिसऑर्डर नहीं है, इसीलिए ये ऑप्शन गलत है। फोर्थ बचता है a plant without differentiation into root, stem and leaves, yes this is the correct answer. Option D is the correct answer for this question. Alright, option D is the correct answer, ठीक है, नोट it down.
कर लिया। लिवर वर्ट जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इस एग्जाम्पल को ध्यान से पढ़ना। मैं बार बार बोल रही हूँ, आप फंसोगे कहाँ पर, जहाँ पर आपको पूरा मालूम है, कंसेप्ट आप पूरा जानते हो, आपको पता है एल्गे क्या है, ब्रायोफाइटा क्या है, टेरिडोफाइटा क्या है, जिम्नोस्पर्म क्या है, एंजियोस्पर्म क्या है, किसके कौन से कैरेक्टर हैं, ऑल्टरनेशन इन जनरेशन क्या होता है, हैप्लॉन्टिक क्या होता है, डिप्लॉन्टिक क्या होता है, हैप्लोडिप्लॉन्टिक क्या होता है, आपको सब मालूम है। लेकिन आप जहाँ उलझ सकते हो वो है सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल। किसी एक ग्रुप में से उठा के पूछ लिया, अब हमें मालूम ही नहीं था, हमें ध्यान ही नहीं आया कि एग्जाम्पल कौन सा वाला किस में जाएगा, तो हमारा आंसर क्या होगा, गलत हो जाएगा। इसीलिए एग्जाम्पल पे बहुत ध्यान देना है। डन, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। Next question is branched rhizoids and leafy gametophytes are characteristic of. क्या क्या है? राइजॉइड है, राइजॉइड है, वो भी कैसा है नेचर में, ब्रांच्ड है, ठीक है। दूसरा हमारे पास लीफी गैमीटोफाइट, एक ये कैरेक्टर और दूसरा है लीफी गैमीटोफाइट, ठीक है, ये दोनों कैरेक्टर हैं। अब पूछा ये दोनों एक्सक्लूसिवली किसके कैरेक्टर्स हैं? ऑप्शन है ऑल ब्रायोफाइट्स, सारे ब्रायोफाइट्स में नहीं मिलेगा, it is not found in the all bryophytes, इसीलिए ये ऑप्शन गलत। दूसरा some bryophytes like mosses, definitely ये मॉसेस के कैरेक्टर्स हैं, इसीलिए ये ऑप्शन सही है। तीसरा एल्गे में ये होगा ही नहीं, एल्गे में आप खुद सोचो राइजॉइड यानी रूट जैसा स्ट्रक्चर होता है, rhizoid is root like structure, rhizoid क्या है, रूट लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है। लीफी गैमीटोफाइट, गैमीटोफाइट क्या है, gamete producing structure, gamete producing structure कहां से एल्गे में आएगा? एल्गे में हो ही नहीं सकते ये दोनों चीजें, तो ये भी गलत हो गया। लिवरवर्ट में नहीं, कहाँ देखने को मिलता है? कुछ ब्रायोफाइट्स जैसे कि मॉसेस, मॉसेस में एक्सक्लूसिवली ये ऑप्शन, ये जो आपको कैरेक्टरिस्टिक्स हैं मिल जाएंगे। Right option is option B for this question, note it down. Done, okay. Now see the next question. Next question is in life cycle of Funaria spores are beginning of the generation. जो फ्यूनेरिया की लाइफ साइकिल होती है उसमें स्पोर्स जो हैं वो किसकी बिगनिंग बताते हैं, यानी कि स्पोर्स से आगे जाकर कौन सा स्ट्रक्चर बनता हुआ दिखता है, कौन सा स्ट्रक्चर बनेगा, किसकी बिगनिंग फॉर्म करता है स्पोर्स इन दी फ्यूनेरिया। अगर हम इसकी लाइफ साइकिल पर जाएंगे, लाइफ साइकिल पर जाएंगे तो बहुत इजी सी एक बात है, और वो क्या है, सबसे पहले हमारे पास होता है कौन सा structure, sporophyte structure. Sporophyte structure, sporophyte structure क्या बनाता है, spores. This produces spores. See, this is going to produce spores.
ठीक है। स्पोर्स आगे जाकर क्या बनाएंगे? Gametophytic structure. Spores आगे जाकर बनाता है गैमेटोफाइटिक स्ट्रक्चर, ये है गैमेटोफाइट बनाता है, ठीक। गैमेटोफाइट स्ट्रक्चर क्या प्रोड्यूस करता है? गैमीट्स, ठीक। गैमीट्स आगे जाकर वापस से क्या बनाते हैं? स्पोरोफाइट बनाते हैं। यानी कि अगर हम स्पोरोफाइट को देखें तो स्पोरोफाइट ने स्पोर बनाया, स्पोर आगे जाके गैमीटोफाइट बनाएगा, गैमीटोफाइट गैमीट बनाएगा और ये पूरी लाइफ साइकिल इसकी चलती रहेगी। यानी स्पोर जो है वो किसकी बिगिनिंग मार्क करता है? तो गैमीटोफाइट की बिगिनिंग मार्क करता है। ऑप्शंस देखिए, ऑप्शन क्या क्या है? Gametophyte is the correct answer, sporophyte नहीं, पेरिस्टोम नहीं, बोथ ए एंड बी नहीं हो सकता। So the right option is option A for this question. Option A is the right answer for this question. Mark it down. Easy question है, बस लाइफ साइकिल पता होनी चाहिए, नोट कर लीजिए। डन, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। Next question is sphagnum is also called peat moss because, क्या रीजन है कि स्फैग्नम को पीट मॉस कहते हैं? स्फैग्नम जो होता है, स्फैग्नम सॉरी ठीक, स्फैग्नम क्या करता है? स्फैग्नम जो है ये कन्वर्ट करता है, जब जब सूख जाता है है ना, तो ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें? पीट में। Peat is something which retains lots of water. Peat ऐसा ऐसा होता है नेचर में जो पानी को अपने अंदर सोख के रख लेता है, है ना, पानी अंदर रख लेता है, ठीक है। तो it absorbs water, absorbs water in it, ठीक है, वाटर अब्जॉर्ब कर लेता है। और यही रीजन है कि स्फैग्नम जो होता है उसे हम यूज करते हैं किस लिए? प्लांट्स को एक जगह से दूसरी जगह जब ट्रैवल करते हैं तो प्लांट्स को ले जाने के लिए किस में रखे जाते हैं प्लांट्स? इस स्फैग्नम में। क्यों? क्योंकि इसके पास वाटर रिटेन्ड रहेगा ज्यादा लंबे समय तक। वाटर रिटेन्ड रहेगा तो हमें ट्रैवल करना आसान हो जाएगा अगर हमें बहुत लंबी दूरी तय करनी है। तो it is used for for carrying plants from one place to other. It is used for ठीक है, it is used for carrying plants from one place to another. Peat के फॉर्म में आ जाता है जब, तो क्या कर लेता है, वाटर को अब्सॉर्ब कर लेता है, और इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं, पीट मॉस। पीट मॉस या फिर बॉग मॉस भी कहते हैं, ठीक है, bog moss. Alright, options देखिए, it grows in acidic marsh bogs and helps in peat formation. तो एसिडिक मार्श जो होता है उसे हम क्या कहते हैं, बॉग, इसीलिए इसका एक नाम होता है बॉग मॉस और दूसरा नाम होता है peat, and helps in peat formation. और क्या फॉर्म कर लेता है, पीट फॉर्म कर लेता है, इसीलिए ये ऑप्शन हो गया सही। ठीक, दूसरा ऑप्शन क्या है, it is found in peat. Found in peat नहीं होता, it forms peat. Found की वजह से ये ऑप्शन गलत है, क्या आना चाहिए था यहाँ, it forms पीट। ठीक, नेक्स्ट है it retains water, ये तो बात सही है, वाटर रिटेन करके रख लेगा। It is fossilised quickly, ये भी ठीक है, लेकिन ये वाला अपन छोड़ दें, ये हमारे आंसर्स क्यों नहीं है, क्योंकि हमसे पूछा है कि वो मॉस जो है उसे पीट मॉस क्यों बोल रहे हैं। ठीक, तो वाटर रिटेन करना तो कोई रीजन नहीं है जिसकी वजह से हम इसे पीट मॉस बोल सकें। पीट मॉस हम इसे इसीलिए बोलते हैं क्योंकि ये ग्रो होता है कहाँ पर, मार्शी एसिडिक एरिया में, जिसे हम बॉग कहते हैं, बी ओ जी बॉग कहते हैं, और ये डेवलप हो जाता है किसमें, आगे जाकर के पीट में, इसीलिए पीट मॉस या फिर बॉग मॉस दोनों ही नाम होते हैं किसके, स्फैग्नम के। Noted down, इन दोनों नाम से क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। Done, okay. एक, एक अच्छा, इस चीज से तो क्वेश्चन पूछते ही हैं, एक, एक ये वाले पॉइंट से भी बहुत क्वेश्चन आता है, ठीक है। Alright, next question, next is moss plant is a, moss plant actually में क्या होता है, ठीक है। पहला ऑप्शन है गेमीटोफाइट, दूसरा ऑप्शन है स्पोरोफाइट, तीसरा sometimes gametophyte and sometimes sporophyte, fourth option है predominantly gametophyte with sporophyte attached to it. Characteristic feature हमने मॉस का क्या देखा है, मॉस का क्या देखा है कि इस स्ट्रक्चर में जो गेमीटोफाइट और स्पोरोफाइट स्ट्रक्चर होता है, गेमीटोफाइट एंड स्पोरोफाइट स्ट्रक्चर दोनों ही आपस में अटैच रहते हैं एक दूसरे से। Both these structures are attached to each other, attached to each other, एक दूसरे से अटैच मिलते हैं गेमीटोफाइट और स्पोरोफाइट स्ट्रक्चर। गेमीटोफाइट एक स्ट्रक्चर जो आगे जाकर गेमीट बनाएगा, स्पोरोफाइट स्ट्रक्चर जो आगे जाकर स्पोर बनाएगा। ऑप्शंस देखिए, अकेला गेमीटोफाइट नहीं है, अकेला स्पोरोफाइट नहीं है, ठीक है। तीसरा sometimes gametophyte and sometimes sporophyte, ये समटाइम की वजह से ये ऑप्शन गलत, ये ऑप्शन गलत, ये ऑप्शन गलत। क्या है, प्रीडोमिनेंटली गेमीटोफाइट स्ट्रक्चर है जिस पर स्पोरोफाइट अटैच रहेगा। So right option is option D for this question. Option D is the correct answer for this question. Alright, note it down.
Done, okay. Next question देखिए। Next question is to which group to which group would you assign a plant that has xylem and phloem? हमारे पास एक प्लांट है, ठीक है, एक प्लांट हमें दिया है, उस प्लांट में क्या क्या प्रेजेंट है? इस प्लांट में प्रेजेंट है एक तो फ्लोएम और दूसरा जाइलम। प्लांट के पास जाइलम भी है एंड फ्लोएम भी है, ठीक है। दूसरा, produces meiospores, embryo but lack seeds and flower. Seed सबसे पहले हमें किसमें मिला था? जिम्नोस्पर्म में, ठीक है। देखो क्या क्या है हमारे पास, एक तो ये हो गया, दूसरा हमारे पास मियोस्पोर बना रहा है ये प्लांट, मियोस्पोर्स बना रहा है ये प्लांट, ठीक है, एंड एम्ब्रियो भी बनेगा, एम्ब्रियो भी बन गया। लेकिन इसमें क्या क्या नहीं है? जो नहीं है वो है कौन सा वाला? सीड नहीं है और फ्लावर नहीं है। सीड सबसे पहली बार हमने कहां देखा था? जिम्नोस्पर्म्स में, जिम्नोस्पर्म्स में, ठीक है। फ्लावर हमने कहां देखे थे? एंजियोस्पर्म्स में, ठीक है, एंजियोस्पर्म्स में देखे थे। अब खुद दिमाग लगाओ कि अगर ये दोनों चीजें नहीं है, है ना, तो ऑब्वियसली हमारे ये दोनों ऑप्शन यानी कि जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म तो गेम से बाहर हो गए। अब हमारे पास तीन कैटेगरी बचती हैं जो हमने प्लांट्स की पढ़ी हैं। वो कौन कौन सी तीन कैटेगरी हमारे पास बची? एक हमारे पास बचा है एल्गे, दूसरा हमारे पास बचा है ब्रायोफाइटा, ब्रायोफाइटा, तीसरा हमारे पास क्या बचा है? टेरिडोफाइटा, टेरिडोफाइटा, ठीक। जाइलम और फ्लोएम ना तो एल्गे में देखे गए थे, ना तो ब्रायोफाइटा में मिला, टेरिडोफाइटा में मिला था, ठीक है। मियोस्पोर और एम्ब्रियो कहां मिलेगा? टेरिडोफाइटा। ऑप्शन हमारा टेरिडोफाइटा होना चाहिए। यहां पे क्या क्या दिया हुआ है? ब्रायोफाइट है, ब्रायोफाइट तो नहीं है, ये तो हम रूल आउट कर चुके हैं। दूसरा टेरिडोफाइटा सही ऑप्शन है, अभी हमने इसे फाइंड आउट किया है। थर्ड is tracheophytes, tracheophytes नहीं होंगे। And the fourth is spermatophyte, seed वाले को बोलते हैं ना स्पर्मेटोफाइट, तो ये भी नहीं होगा। So the right option is option B, that is pteridophyte. Pteridophyte is the correct answer to this question. ये ऑब्वियस रीजंस है, है ना, note it down, done, okay. Next question देखिए। Next question says vascular cryptogams and botanical snakes of plant kingdom are. Botanical snakes of plant kingdom बहुत इंपॉर्टेंट फ्रेज है, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है। किसे कहते हैं botanical snakes of plant kingdom या वैस्कुलर क्रिप्टोगेम्स किसे कहा जाता है? ऑप्शंस है हमारे पास, पहला टेरिडोफाइट, दूसरा ट्रेकियोफाइट, तीसरा angiosperm and then we have spermatophyte. फटाफट से मुझे अपना इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ दो मिनट के अंदर। यही वीडियो पॉज करो, write down the answer, what is the correct answer to this question, I want to know it from you. करो जल्दी फटाफट से। लिखा? ओके, होप सबने सही लिखा होगा। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके लिए लिख लेना, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। क्वेश्चन में क्या पूछा है देखो, वैस्कुलर वैस्कुलर क्रिप्टोगेम, ठीक है, क्रिप्टोगेम्स। तो वैस्कुलरिटी यानी क्या, जाइलम फ्लोएम का कुछ फॉर्म प्रेजेंट होना, ठीक है। और पूछा है botanical snake, botanical snake, botanical snake का मतलब क्या है? बॉटनी is for plant, ठीक है, बॉटनी क्या होता है? प्लांट की स्टडी। तो बोटानिकल स्नेक यानी प्लांट का स्नेक बोला जाता है। ऐसा किसको बोला जाता है? ऐसा बोला जाता है टेरिडोफाइट्स को। किसको बोला जाता है? टेरिडोफाइट्स को। और क्यों बोलते हैं टेरिडोफाइट्स को ऐसा? क्योंकि टेरिडोफाइट्स जो हैं वो फर्स्ट फर्स्ट लैंड प्लांट्स हैं, लैंड पर पाए जाने वाले पहले प्लांट कौन है? टेरिडोफाइट, इसीलिए उसे बोटानिकल स्नेक बोलते हैं, ठीक है। ऐसा कुछ बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, है ना। पहली बार मिला था, और स्नेक कहाँ पे होता है? लैंड पर ही चलता है ना, इसीलिए इसको ऐसा बोल दिया था, ठीक है। तो किसको बोला गया था? टेरिडोफाइट्स को बोला गया था। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। टेरिडोफाइट सही आंसर है, ट्रेकियोफाइट नहीं होगा, एंजियोस्पर्म नहीं होगा, स्पर्मेटोफाइट नहीं होगा। So the right answer is option A, that is pteridophytes. Noted down. वैसे ये होना चाहिए पर नहीं है तो लिख लेना, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखियो, ट्रेकियोफाइट्स इंक्लूड। ट्रेकियोफाइट्स कौन होते हैं? ट्रेकियोफाइट्स कौन होते हैं? ट्रेकियोफाइट्स वो होते हैं जिनके पास वैस्कुलर वैस्कुलर टिश्यू या सेल प्रेजेंट हो, यानी कि जाइलम या फ्लोएम वाले सेल्स प्रेजेंट हो, उसे हम बोलते हैं ट्रेकियोफाइट्स, ठीक है। ट्रेकीड सेल्स, ट्रेकीड वेसल्स होनी चाहिए, तो उसको हम बोल देते हैं ये वैस्कुलर टिश्यू है। तो इनमें से किसके पास है? पहला है ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, स्पर्मेटोफाइटा। ब्रायोफाइटा के पास नहीं होते, ये ऑप्शन गलत। दूसरा है bryophyta, pteridophyta, gymnosperm, angiosperm. Bryophyta के पास नहीं होते, ये ऑप्शन गलत, ठीक। नेक्स्ट है टेरिडोफाइटा एंड स्पर्मेटोफाइटा, और क्या लिखा है? जिम्नोस्पर्म और मोनोकॉटिलिडनस। तो टेरिडोफाइटा और स्पर्मेटोफाइटा लिखा है, क्या लिखा है? टेरिडोफाइट्स और स्पर्मेटोफाइट। उसके साथ साथ क्या दिया है? Gymnosperms and monocotyledons. Monocotyledons की वजह से ये चला जाएगा, ये ऑप्शन गलत। दूसरा है क्या? Pteridophytes and spermatophytes, gymnosperms and angiosperms. ये तीनों बिल्कुल सही हैं। टेरिडोफाइट में मिलेगा, स्पर्मेटोफाइट सीड प्रोड्यूसिंग प्लांट्स जो होते हैं यानी कि जिम्नोस्पर्म्स।
जिम्नोस्पर्म लिखा हुआ है एंड एंजियोस्पर्म्स दोनों में, सीड दोनों में मिलेगा, right. So the right option is, right option is this, ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। क्यों? क्योंकि जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म और टेरिडोफाइट्स, स्पर्मेटोफाइट तो वही दोनों है ना, इन दोनों को, दोनों में क्या मिल जाता है, ट्रैकीड्स इंक्लूडेड रहते हैं। अच्छा, अब एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप देख रहे हो क्वेश्चन कभी कभी आ जाता है ट्रेकियोफाइट्स क्या होते हैं, कभी आ जाता है स्पर्मेटोफाइट्स क्या होते हैं। मैंने लेक्चर में आपको अलग से ये चीज़ पढ़ाई है, ठीक है, तो एक बार अगर आपने नहीं देखा है तो लेक्चर को जा करके देखो, आपको सारी चीज़ें दोबारा से रिवाइज हो जाएंगी। ये बात, ये जो चीज़ें हैं इनमें आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। मैंने आपको बताया है फेनेरोगेम्स क्या है, स्पर्मेटोफाइट क्या है, ट्रेकियोफाइट क्या है, तो उन चीज़ों को एक बार ही रिवाइज कर लेना, ठीक। दूसरी बात यह है कि जब ये ग्रुप बनाएंगे तो हो सकता है ये ट्रेकियोफाइट, स्पर्मेटोफाइट जैसे नाम लेके बनाएं, या हो सकता है सीधा टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म ऐसा लेके बनाए। So it can be asked in any of the forms, that is what I want you to understand, ठीक है। अभी ये ऑप्शन हमारा हो गया सही। नेक्स्ट चलो, नेक्स्ट क्या है, gametophytic and sporophytic phases are independent in. Gametophytic phase and sporophytic phase independently किसमें देखा जाता है? इंडिपेंडेंट है, है ना। इंडिपेंडेंट है यानी क्या है, इंडिपेंडेंट होने का मतलब है एक दूसरे पे ज्यादा डिपेंड नहीं करेगा। किसमें देखा जाएगा? पहला ब्रायोफाइट में मिलेगा, ब्रायोफाइट में नहीं मिलेगा। टेरिडोफाइट में मिलेगा, टेरिडोफाइट में मिल जाएगा। जिम्नोस्पर्म में नहीं मिलेगा, ऑल ऑफ the above नहीं होगा। हमारा आंसर क्या होगा? Pteridophytes. Option B is the correct answer, that is pteridophytes. All right, done, okay, note कर लो, इजी है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। <coughs> Next question is evolutionary important character of Selaginella. मैंने आपको ये चैप्टर में, मतलब जहां मैंने आपको समझाया था लेक्चर में सेलाजिनेला, वहां पर मैंने आपको बताया है कि सेलाजिनेला को बहुत इंपॉर्टेंस दिया जाता है। ऐसा माना जाता है कि सेलाजिनेला जो है वो एक कनेक्टिंग लिंक है, है ना, एक ऐसा कैरेक्टर उसमें देखने को मिलता है जो हमें आगे की तरफ इवोल्यूशन बताता है। मतलब क्या है कि हमने पढ़ा algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm. Pteridophyte में और जिम्नोस्पर्म में बहुत अंतर मिला हमको सीड को लेकर के, ठीक है, किसको लेकर के? सीड को लेकर के। तो जो सीड हमें कहाँ देखने को मिलते थे? जिम्नोस्पर्म में और फिर एंजियोस्पर्म में। तो जिम्नोस्पर्म पहला था ना जहाँ सीड देखने को मिल रहे थे, उससे पहले कौन था? टेरिडोफाइट था। तो टेरिडोफाइट में हमें प्रॉपर सीड नहीं मिलते थे, लेकिन जब हमने देखा कि सेलाजिनेला जो है इसके पास है हेट्रोस्पोर्स, और इसके पास क्या है? Seed habit. अगर आप सेलाजिनेला से पहले जाओगे ना तो वहां पे आपको अलग अलग मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स नहीं मिलेंगे। ये हेट्रोस्पोरी थे सेलाजिनेला में आने वाले, जिन्होंने डिफरेंशिएट कर दिया था, जिन्होंने डिफरेंशिएट कर दिया था मेल को एंड फीमेल को। किसको डिफरेंशिएट कर दिया था? मेल और फीमेल को। इसीलिए ये क्या कहलाते थे? ऐसा माना जाता है कि सेलाजिनेला जो है वो हमें क्या दिखाता है, क्या दर्शाता है? तो ये हमें दिखाता है, ये हमें दिखाता है इवोल्यूशन, ये हमें दिखाता है इवोल्यूशन। ऑलराइट, ऑप्शंस देखो, सही option seed habit and heterosporous nature. Heterospore का मतलब है different types of spores, different types of spore, जो आगे जाकर क्या बनाए, मेल और फीमेल पार्ट्स बनाएगा। तो ये ऑप्शन सही है। दूसरा है वाईवी पैरी, वाईवी पैरी नहीं मिलेगी, राइजोफोर नहीं मिलेगा एंड स्पाइक नहीं होगा। So the right option is seed habit and heterospore. इसी की वजह से ये हमें इवोल्यूशन दिखाता हुआ मिलता है, क्योंकि इसके बाद सारे सारे, सारे जो प्लांट के टाइप्स थे उनमें हमें क्या मिलने लगा था, मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट अलग से मिलने लगा था। नोटेड डाउन कर लिया, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, heterospores, heterosporous pteridophytes produce. Heterosporous जो होते हैं टेरिडोफाइट, वो क्या प्रोड्यूस करते हैं? पहला ऑप्शन है डायोशियस गेमेटोफाइट, दूसरा ऑप्शन है मोनोशियस गेमेटोफाइट, तीसरा ऑप्शन है homothallic gametophyte and then we have hermaphrodite. तो अब अगर आप इनको देखोगे तो इस पे भी मत जाओ, हेट्रोस्पोर पे सिर्फ जाओ। मैंने अभी आपको बताया कि जो हेट्रोस्पोर्स होते हैं, हेट्रोस्पोर्स होते हैं वो क्या करते हैं, हेट्रोस्पोर्स मेल और फीमेल, मेल और फीमेल गैमीट बना देते हैं। मेल पोर्शन अलग बना देता है और फीमेल पोर्शन अलग बना देता है। अलग अलग इंडिविजुअल में होते हैं। मेल इंडिविजुअल फॉर्म करेगा, मेल इंडिविजुअल फॉर्म करेगा, ठीक है, दूसरा फीमेल इंडिविजुअल फॉर्म करेगा। मेल भी बना रहा है, फीमेल भी बना रहा है, और वो भी दोनों अलग अलग बना रहा है, वो भी दोनों अलग अलग बना रहा है। इसीलिए ये प्रोड्यूस करता है, हेट्रोस्पोर प्रोड्यूस करता है क्या, डायोशियस, क्या प्रोड्यूस करता है, डायोशियस structures, dioecious organisms. Dioecious का मतलब होता है कि जिसमें मेल और फीमेल दोनों कैरेक्टर uh, अलग अलग ऑर्गेनिज्म में दिखे, मेल वाला अलग प्लांट दिखे, फीमेल वाला अलग प्लांट दिखे। तो ये डायोशियस गैमेटोफाइट प्रोड्यूस करता है। क्या प्रोड्यूस करता है? डायोशियस गैमेटोफाइट, यानी दो बॉडीज अलग अलग हैं जो मेल और फीमेल गैमीट बनाएंगी। ठीक है, ऑप्शंस देखिए, डायोशियस गैमेटोफाइट बिल्कुल सही है। मोनोएशियस का मतलब होता है एक ही ऑर्गेनिज्म में मेल और फीमेल होना, तो वो तो होमोस्पोर से ही बन जाता, एक जैसे स्पोर से। बाकी सारे हमारे आंसर नहीं होंगे। हर्माफ्रोडाइट भी क्या होता है, जिसमें मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट एक साथ प्रेजेंट हो। So the right option is option A for this question. Noted now, done, all right. Next question देखिए, rhizophore of Selaginella. Rhizophore of Selaginella is what? पहला है रूट, दूसरा है स्टेम, फिर है leaf, and the fourth option is organ sui generis. Organ sui generis पर हम बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करते है ना, पर कहीं ये पहले पूछा गया है तो इसीलिए हमें थोड़ा पता होना चाहिए, इसीलिए मैं इसे क्वेश्चन में लाई हूँ। ऑर्गन सुई जेनरिस का मतलब क्या होता है? ऑर्गन सुई जेनरिस का मतलब क्या होता है? It is the part between shoot and root. ठीक है, ऑर्गन सुई जेनरिस का मतलब होता है the part between shoot and the root, जो कि क्या है? Rhizophore. Part between root and shoot क्या है? Rhizophore. Rhizophore which is seen in Selaginella, which is seen in Selaginella. ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। देखो तो रूट नहीं होगा, ठीक है, स्टेम नहीं होगा, लीफ नहीं होगा, क्या होगा? Organ sui generis. Option D is the correct answer. घबराओ मत, बहुत ज्यादा नहीं पूछा जाएगा, पर फिर भी मान लो कोई चीज ऐसी आ गई तो क्या करोगे, पता तो होनी चाहिए ना, इसीलिए मैंने यहाँ बता दिया है। Part between shoot and root को हम राइजोफोर कहते हैं, सेलाजिनेला में मिलता है। Done, okay. क्या नहीं पूछा जाएगा? राइजोफोर और सेलाजिनेला तो पूछा जाएगा, ये ज्यादा नहीं पूछेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है Adiantum petraeus fern. Adiantum fern जो होता है वो कैसे होते हैं? पहला ऑप्शन है heterosporous, homosporous, homogametic and iso isomerous. तो आइसोमेरस तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। होमोगेमेटिक कुछ नहीं पढ़ा हमने, होमोगेमेटिक मतलब एक जैसे गैमेट, क्या होगा इसका, ठीक है। और फिर आता है हेट्रोस्पोरस। अभी हमने थोड़ी देर पहले हेट्रोस्पोरी देखी थी, ठीक है, थोड़ी देर पहले हमने अभी हेट्रोस्पोरी देखी थी, मैं बताऊं कहाँ, ये टेरिडोफाइट में हेट्रोस्पोर्स प्रोड्यूस होते हैं तो वो डायोशियस गैमेटोफाइट बनाता है।
अगर हम एडियांटम की बात करें तो यहां पर जो देखने को मिलता है वो है होमोस्पोर, हेट्रोस्पोर नहीं मिलता। होमोस्पोर का मतलब होता है same kind of spores, same kind of spores are produced. एक जैसे स्पोर्स बनेंगे, अलग अलग स्पोर्स नहीं बनेंगे, एक जैसे बनेंगे। तो कैसा होता है? होमोस्पोरस होता है। Right answer is option B for this question. Alright, next question देखिए। Next question is, one minute, next question is stem in fern is underground, monopodal, root stock and it is called as. ऐसी स्टेम जो कहां पर हो? अंडरग्राउंड यानी कि सॉइल के अंदर है, मोनोपोइडल रूट स्टॉक है, एक रूट स्टॉक दिख रही है। तो क्योंकि यहाँ खुद ही लिख दिया इनने क्वेश्चन में, आसान बना दिया रूट स्टॉक लिख करके, तो वो स्ट्रक्चर क्या कहलाता है? It is called as rhizome. उसे हम क्या कहते हैं? राइजोम। ग्राउंड के अंदर ही रहेगा, सॉइल के नीचे रहेगा, वहीं से डेवलप कर देगा बाकी सारा पोर्शन। तो देखो पहला है rhizome which is correct, corm नहीं होगा, बल्ब नहीं होगा, सकर नहीं होगा। Option A is the correct answer, that is rhizome. Done. Okay, next next question क्या है? Leaves of ferns. Leaves जो होती हैं फर्न की वो कैसी होती हैं? अगर हम फर्न की लीव पर जाएं तो ये लीव्स कहां से बनकर आती हैं? ऊपर के मेरिस्टम से। ऊपर जो मेरिस्टम होता है, देखो कौन कौन सा मेरिस्टम होता है, लेटरल मेरिस्टम होता है, अपाइकल मेरिस्टम। तो अपाइकल मेरिस्टम से इसकी लीफ बनती है, लेटरल पोर्शन, साइड पोर्शन से नहीं बनेगी। सो फर्न में leaves are formed from apical portion. कहां से निकल कर आती है? अपाइकल पोर्शन से निकल कर आती हैं। ऑप्शंस देखेंगे एक बार। Fronds with reticulate venation, reticulate venation के साथ ये क्या फ्रॉन्ड्स है? फ्रॉन्ड्स नहीं है। दूसरा haploid single set of chromosome है, नहीं है। तीसरा pinnately compound and grow by apical meristem, apical meristem से ही ग्रो होती है और कैसी होती है? पाइनेटली कंपाउंड टाइप की लीव होती है। एक ऐसी एक लीफ बड़ी सी नहीं होगी, अलग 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 ऐसे पार्ट्स रहेंगे। ऑल ऑफ the above नहीं होगा। So the right answer is option C, pinnately compound and arise from the apical meristem. Noted down. <coughs> Done. Okay, next question देखिए। In ferns young part of rhizome यानी कि रूट स्टॉक जो होता है and leaves are covered and protected with brown multicellular scaly outgrowth. अगर आप फर्न को देखोगे तो फर्न में फर्न में क्या होता है, जो लीफ होती है वो कैसी दिखती है देखो, ठीक। अब अपन इसकी लीफ बनाएंगे। लीफ इसकी कैसी होती है, ज्यादा नहीं बनाऊंगी ना, थोड़ी सी लीफ कैसी होती है देखो, ये है इसकी लीफ, ऐसी ऐसी दिखती है, ठीक, ऐसा ही स्ट्रक्चर सब जगह प्रेजेंट है, ठीक है। यहां पे अगर आप इसे देखोगे, मैं ऐसी लीफ क्यों बना रही हूं, ये ऐसे पिनेटली कंपाउंड यानी कि पार्टीशन पार्टीशन बहुत सारे रहते हैं, यानी ये ऐसी दिखेगी, ऐसी ऐसी दिखेगी, ठीक है, लीफ ऐसी ऐसी दिखेगी इसकी। पर मैंने ऐसी क्यों बनाई है, मुझे आपको कुछ चीज दिखानी है, और वो क्या है, इसके पास प्रोटेक्टिव स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है। वो कहाँ प्रेजेंट होता है, यहाँ पे, ठीक है। और कैसे प्रेजेंट होता है, ऐसे, इसमें भी मिलेगा इस तरीके से, और यहां तक कि इसकी स्टेम में भी होगा। तो आपने कभी देखा होगा कि हमारे पास बहुत सारे प्लांट्स में हमने देखा होगा ऐसे हमारे पास लीफ के आगे क्या लगा हुआ दिखता है, लीफ के आगे हमें ब्राउन कलर का कुछ एक स्ट्रक्चर लगा हुआ दिखता है। बहुत बार लोग इसे मिसअंडरस्टैंड कर लेते हैं कि कुछ कीड़ा लग गया है, प्लांट खराब हो गया है, but it is nothing but the plant का खुद का स्ट्रक्चर जो किस लिए बना है, इस लीफ को और स्टेम को प्रोटेक्ट करने के लिए बना है। जिसे हम ब्राउन वाले स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं, ब्राउन वाले स्ट्रक्चर को हम कहते हैं रेमेंटा। क्या बोलते हैं, रेमेंटा। जो क्या काम करता है, राइजोम, रूट स्टॉक, लीफ को कवर करके रखता है प्रोटेक्शन के लिए। मल्टी सेल्यूलर स्केली आउटग्रोथ होती है, बस ऐसे आउटग्रोथ बाहर की तरफ दिखेगी, and it is for the protection of, provides protection. इसे लिख लेना अपने नोट्स में, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, और डायग्राम भी बना लेना। Provides protection to the leaves and the root, leaves and root, ठीक है। तो वो कौन है, रेमेंटा। ऑलराइट, अब इस पे अगर आप इस पे मैं बना के बताऊं तो इस पे यहां ऐसे ऐसे दिखता है, ठीक है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, रेमेंटा। ऑप्शंस देखिए, फ्रॉन्ड्स है, फ्रॉन्ड्स नहीं है, लीफ बेसेस नहीं है, रेमेंटा है, रूट स्टॉक नहीं है। So the right answer is option C, that is ramenta. Alright, note it down, done. Okay, next question देखिए, golden fern is, golden fern is Onychium which is walking fern, maiden hair fern, ठीक है। वॉकिंग फर्न या मेडन हेयर फर्न हम किसको बोलते हैं, वॉकिंग फर्न क्यों बोलते हैं, फैली रहती है और कहीं पर भी ग्रो हो जाती है ये फर्न, तो वॉकिंग फर्न हम किसको बोलते हैं, हम बोलते हैं एडियांटम को।
किसको बोलते हैं? एडियांटम को। ऑप्शंस क्या क्या है हमारे पास? एडियांटम सही है, टेलियांथिस नहीं है, टेरिस नहीं है एंड ड्रायोप्टेरिस नहीं है। तो right option is option A for this question. Alright, ये इजी क्वेश्चन है, इसमें कुछ भी डिफिकल्टी नहीं है। ऑलराइट, तो वॉकिंग फर्न बोलते हैं हम एडियांटम को। वॉकिंग फर्न क्यों बोलते हैं वॉकिंग फर्न? कहीं पे भी अगर ये हमारा एक स्ट्रक्चर है, ये अगर मान लो सॉइल है, अब इस पे वो फर्न कहीं पर भी ग्रो हो जाएगी, जहां जगह मिलेगी, ठीक है, जहां जगह मिलेगी वहां ग्रो होते चली जाएगी। तो walking fern, note it down, कर लिया, okay. So here we are done with the practice session part two for the practice question का जो हमने सेशन किया part two for the chapter plant kingdom. ठीक है, इन सारे टॉपिक्स को, इन सारे क्वेश्चंस को आप जरूर रिवाइज करिए। जितने ज्यादा क्वेश्चन लगाओगे उतनी बहुत अच्छी तैयारी कर पाओगे। बात समझ गए? तो कहाँ से करनी है, कैसे करना है, कहाँ देखना है, ऑफिशियल वेबसाइट पर जाओगे तो वहाँ पे सर्च बार में टाइप करो W W dot magnet brains dot com, वहाँ आपको एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज का ऑप्शन मिलेगा, उसमें जाकर के अपना टॉप कोर्स सिलेक्ट करना है और नीट पे क्लिक करना है। ठीक है, अपना टॉप कोर्स सिलेक्ट करना है, नीट पे क्लिक करना है। जैसे ही नीट पे क्लिक करोगे तो आपको neet biology मिल जाएगा। इस पे जाके वॉच now click करो, ऐसा डिस्क्रिप्टिव पेज ओपन होगा जहां आपको ऑप्शन मिलेगा वॉच ऑल वीडियोस का। तो यहां पर आप सीक्वेंस में सारे वीडियोस देख सकते हो, सीक्वेंस में सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे और सारी चीजें आसानी से आप देखोगे। जैसे ही आपको टॉपिक दिखेगा आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको एक लिस्ट मिलेगी टॉपिक्स की, जो भी आपके चैप्टर के सारे टॉपिक्स हैं उस पर क्लिक करो, जो भी टॉपिक पढ़ना है जैसे ही क्लिक करोगे वीडियो इस तरीके से आपके सामने प्ले हो जाएगा। इसी में आपको ऑप्शन मिलेगा नेक्स्ट वीडियो का, बहुत ज़्यादा घूमना नहीं है, यहीं से नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट आप क्वेश्चंस को, नेक्स्ट आप टॉपिक्स को एक्सेस कर सकते हो और पूरा वीडियो देख सकते हो। रिवाइज ज़रूर करते रहना है, क्वेश्चन की प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करना है। ये सारी चीज़ें आपको magnet brains I I T J E E NEET के चैनल पर completely free of cost available है। आपको कोई फीस नहीं पे करनी है, कुछ भी सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है, आसानी से आराम से घर में बैठ के बस प्रिपरेशन करनी है, जी जान लगा के, उस प्रिपरेशन से नहीं भटकना है। एक चीज़ और छोटी सी करनी है जो, वो ये है कि लाइक ज़रूर कर देना है वीडियो को, है ना, मेरे लिए लाइक कर देना और सब्सक्राइब तो ज़रूर ही कर लेना। सब्सक्राइब करने से सारे नोटिफिकेशंस आपको खुद मिल जाएंगे, आपको कहीं परेशान होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसे शेयर करना अपने सारे फ्रेंड्स और सिबलिंग्स के साथ। मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट सेशन में, वर्चुअल ग्रुप में डेफिनेटली शेयर कर देना, ठीक है। मैं आपसे नेक्स्ट सेशन में मिलूंगी, तब तक के लिए thank you so much, take care and keep studying.